ऐसे सवालों में यदि पैटन पकड़ में आ गया तो फिर आप सवाल को आगे बढ़ा देते हो जनरलाइज भी कर देते हो सब कुछ हो जाता है लेकिन इनीशली पैटन पकड़ में आना चाहिए कि हो क्या रहा है यह सीरीज एक दे रखी थी इसने 1 अपॉन 1-3 1 स्कॉर प्लस 1-4 प्लस 2 अपॉन 1-3 2 स्कॉर टू 4 यह सीरीज आप देख लीजे अप टू 10 टम्स तक इसका सम ही निकालना है सम्दा सीरीज सम्दा सीरीज सवाल आया था जे-ई-मेंस 2024 31st अप जन्वरी का कॉश्चन है ठीक है तो आप किस तरह से लिखोगे पहले तो जनरल टम अगर हम है सही से तो फिर तो फिर काम बनी जाने वाला है उपर देखिए 1-2-3 चल रहा है तो 1-2-3-4 चल रहा है तो आर चलेगा जनरल टम में अब पहली वाली टम की तरह नज़र डालिए यह वन है हर जगे वन है तो इसको जनरल में भी वन ही होना है 1- माइनस लगना है माइनस हर जगे है एक जज़े साही है तो 3 भी वैसा का वैसा ही आएगा और देखिए 1 का स्क्वार हो गया 2 का स्क्वार हो गया 3 का स्क्वार हो गया तो जनरल टम में हम क्या लिखने जाएंगे R का square लिख देंगे इसके बाद में plus आ रहा है plus सब में आ रहा है तो सब में एक जैसा ही है ठीक है 1 की power 4 है 2 की power 4 है 3 की power 4 है तो R की power 4 जनरल टम में R की power 4 लिखेंगे अब रही बात की अब हम इसको कैसे लिखेंगे अब देखें थोड़ा सा यहां पे जैसे ही अब आप करते तो idea हिट करना लगता है यह R की power 4 है square वाली टम है लेकिन middle में मुझे 2 R square चीए था लेकिन यहां तो 3 square है माइनस का तो इसको एक बार सीधा सीधा करके लिख लो R की power 4 लिख लो और whole square बनाने के लिए मुझे यहां पे minus 2 R square की जरूत होगी अब बाकी का जो बचेगा उसको हम देख लेंगे बाद में क्या करना है और 1 minus R square और छूट जाएगा तो यह जो number है यह इतना यह R square minus 1 का whole square है इसको भी लिख सकते हैं तो यहां से हम 2 partition कर सकते हैं वो जो 2 partition होंगे वो हमारा काम करेंगे में कि एक तो आप लिखोगे R square minus 1 का square लिख दोगे ठीक है और एक minus R का square लिख दोगे तो यहां 2 factor बना दीजे जल्दी से R square minus 1 plus R लिखा हमने और दूसरा factor होगे R square minus 1 minus R अब रही बात है partial fractions बनाने की क्योंकि ऐसी सीरीज में जब हमें summation करना होता है तो बीच में minus place करना होता है और उसको 2 partition करने होते हैं partial fractions ऐसे बनाते हैं कि जो general term है उसमें पहली term और दूसरी term के बीच में minus आए जिससे वो cancellation चालो हो जाए और पहली दूसरी पहली दूसरी term जो है आपकी cancel होती चली जाए और last में उदर से पहली बचेगी तो उदर से last बसती है ये एक normal pattern है ठीक है ना तो इसका मतलब ये हो गया कि इसको मैं कैसे लिख दूँ अब एक काम कर रहा हूँ मैं कि R तो ठीक है अपनी जगे है लेकिन ये वाला जो term है मैं यहीं पे इसको माइनस करके देख लूँ कि ये तो जब माइनस करूँगा ना तो ये चीज तो गायब हो जाएगी तो ये जुड जाएगा अगर मैं बीच में यहां माइनस रखता हूँ तो तो जुड़ेगा तो 2R आएगा तो हमारे पास तो लेकिन R है तो हमें काम करते हैं न सीधा सीधा ऐसा 1 by 2 करके और ये वाली term लिखता हूँ R square minus 1 plus R और minus करके second term लिख देता हूँ R square minus 1 minus R लिख देता हूँ और नीची जो divide था वो वैसे के वैसे अभी तो हम वैसे ही रखेंगे फिर बाद में देखें अगले step में जल्दी से बताता हूँ आपको R square minus 1 minus R रहेगा ठीक है इसको एक बार ये चेक कर लिजे ये दिख रहा है ना इसको एक बार चेक कर लिजे कि यहाँ पर हो क्या रहा है हमने किया क्या है और ultimately ये 2 से divide किया यहां हमने सोचा था कि ये 2R बना रहा है तो R square minus 1 तो कट हो जाएगा और R और minus और minus plus 2R बनाएगा तो उपर 2R divided by 2 आएगा 2R divided by 2 आएगा तो वापस पहले वाली position बन जाएगी तो मतलब इसके बाद ऐसा लिख सकते हैं ये clarity आ गई ठीक है ना अब हम इसको क्या कर दें इसको हम जो है separate कर दें 1 by 2 इसके साथ जब ये separate होगा तो plus वाली cancel हो जाएगी minus वाली term बचेगी थोड़ा ध्यान से बस यहीं देखना होता है ठीक है ना minus R फिर बीच में minus आ रहा है और ये जब इसके नीचे दोनों terms लिखेंगे तो ये वाली cut हो जाएगी ये वाली बचेगी तो ठीक है ना इसके नीचे ये आएगा R square minus 1 प्लस R आएगा ये जब हम लिख चुके तो ultimately हमारा काम हो चुका है अब बस कुछ नहीं करना है अब terms को लिखते वे जो है उसने बोला था कि 10 terms का sum निकालो ठीक है तो हम निकाल सकते हैं अब ये सारी चीजें जो है ये मैं हटा देता हूँ इनका कोई मतलब नहीं है यहां तक हम पहुँच गए इसका मतलब हम final points पर पहुँच चुके हैं और अब हम क्या करने वाले हैं ये जो general term है हमारी TR इसमें main जो sum निकाल रहे है sum निकालने के लिए क्या करेंगे इसी general term में जो main S निकालना है पहला one put करेंगे one से ten तग हमें रखना है ठीक है न तो ये जो general term है TR मतलब इसको ऐसा भी लिखता हूँ है इसको sum निकालने के लिए submission of TR लिख सकता हूँ r request to one से ten लिख सकता हूँ और general term को यहां लिख सकता हूँ है ठीक है तो कोई बात नहीं लेकिन मैं एक ही साथ लिखते चले जाता हूँ one by two तो है one by two सब में आएगा तो one by two को मैं most common कर देता हूँ और r की value one रखता हूँ पहले r one put करेंगे न पहले r one put करेंगे तो देखे ब्रैकेट में क्या आएगा one minus one zero और फिर minus one तो यह देगा minus one देगा minus का one upon और r one put किया है तो one zero plus one तो यह one आएगा तो यह जो यहाँ small bracket एक बनेगा minus one minus का one by one बनेगा यह हो गया अब मैं r की value two रखने जा रहा हूँ r की value two रख दो ठीक है r जैसे ही two put करोगे r two तो यह क्या बनेगा r two put कर रहे है तो one upon यहाँ पे देखे two put कर रहे है four minus one three three आएगा है ना three minus two यह one देगा minus one upon r two put करें four minus one three और two five यह five देगा तो अगला जो term होएगा one minus one upon five आगया प्लस r की value अब हम three put करने जा रहे है ठीक है एक और रख के दिखा देता हूँ मैं r three भी put करके दिखा देता हूँ r three put करेंगे तो यह जो general term है general term में यह ध्यान रखीगा one by two मैंने बिल्कुल most common था constant था उसको तो बाहर रख दिया है और अब r three put करने जा रहे हूँ तो यहाँ पर कितना आएगा nine minus one eight आएगा और eight minus three तो one upon five आएगा तो यह one upon five आएगा minus one upon है ना r कितना put कर रहे है थ्री है ना तो nine minus nine minus one eight eight plus three यह eleven आएगा eleven आगया अब हम क्या करते हैं हमें pattern पकड़ में आगया है और हमें यह मालूम पढ़ गया कि यह cancel हो रहे है actual में यह इससे cancel हो रहा है minus one upon five प्लस one upon five से cancel हो रहा है directly r की value 10 रख देता हूं r की value जब 10 put करेंगे r 10 put करेंगे तो one upon यह 10 यह आएगा r की value 10 है तो 100 minus one आएगा 100 minus one minus 10 आएगा minus one upon 100 minus one plus 10 आएगा तो इसको आप ध्यान से देखें यह 90 है 90 में से एक और गया तो one upon 89 आएगा one upon 89 आएगा minus one upon और यह कितना आएगा 110 में से 110 110 109 यह आएगा 109 बिल्कुल ठीक रखा ठीक है अब कुछ नहीं करना हमें एक चीज मालूम चल चुकी है कि इधर से जो था one by two यह minus का one बचा था और यह सब cancel हो जाएगे यह भी cancel हो जाएगा और यह last वाला टम बचेगा minus 109 इसका idea तो सभी बच्चों को होता है कि ऐसा ही होता है इसमें ठीक है ना minus हम common ले लेते हैं तो one plus one upon 109 आता है तो इसको minus half into 109 plus one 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 ten divided by 109 आएगा जो की minus का 55 upon 55 upon 109 लिखाया सकता है इसमें जो है यह option इसमें right आ जाएगा तो एकदम accurately जब आप generalize कर चुके होते हो उसके बाद में values रख देते हो तो silly mistake ना हो इसलिए थोड़ा सा time लेते हुए patients के साथ लिखते चले जाओ आप 100% right answer आपको मिलने वाला है